ओके, तो थोड़े से लंबे इंतजार के बाद kalki movie हिंदी डब के साथ नेटफ्लिक्स पर रिलीज हो गई है और इस मूवी के रिलीज होने से पहले बहुत सारे लोग इस मूवी को बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी बोल रहे थे और बहुत सारे लोग ऐसा कह रहे थे कि मूवी एकदम ही बेकार है, बोरिंग है, ये वो वीएफएक्स अच्छे नहीं है, कॉपी किया है। तो कुछ लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई, कुछ लोगों को एकदम ही बेकार लगी। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कि मुझे कैसी लगी, मेरा क्या रिव्यू है। तो पहले ये बात तो आपको शायद पता ही होगी कि ये मूवी सुपर डुपर हिट रही है, क्योंकि इस मूवी का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हुआ है ग्यारह सौ करोड़ का। तो ये एक बहुत ही बड़ा नंबर होता है। हाँ, वो अलग बात है कि इसका आधा ही बजट था, मतलब कि छह सौ करोड़ का। पहली बात तो मैं आपको सबसे पहले यही कहूँगा कि ये मूवी प्रभास की नहीं है, क्योंकि मेरे हिसाब से तो ये मूवी अमिताभ बच्चन जी की है, क्योंकि उन्होंने इस मूवी में मतलब कि जान डाल दी है, क्या एक्टिंग की है और क्या उनके एक्शन सीन से भाई एकदम ही कमाल के। पहले मूवी के सारे पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करते हैं और फिर चलेंगे नेगेटिव की तरफ। तो पॉजिटिव नंबर वन, मूवी के वीएफएक्स, जो मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे। वैसे एक तो एक्सपेक्टेशन बहुत ही ज़्यादा कम थी, क्योंकि थोड़े समय पहले ही प्रभास की आदि पुरुष मूवी देखी थी, लेकिन इस मूवी के वीएफएक्स मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये हमारे यहाँ की मूवी है, मुझे तो इस लेवल के लगे। कुछ सीन्स में तो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे ही लगे, जैसे कि खासकर इसके सेकंड हाफ के जो सारे वीएफएक्स है वो एकदम ही बेस्ट थे। पॉजिटिव नंबर टू, इस मूवी के सेकंड हाफ में सिर्फ वीएफएक्स ही नहीं, इसका एक्शन भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, जिसमें अगर मुझे खासकर किसी एक सीन को मेंशन करना हो तो प्रभास और अमिताभ बच्चन जी के बीच की जो फाइट का पूरा सीन था वो तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। और वो सिर्फ थोड़े समय के लिए ही नहीं था। पहले जब वो सीन चालू हुआ तो मुझे ऐसा लगा कि ये अभी शुरू हुआ है और अभी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उन्होंने उसको लंबा लंबे समय तक ले गए और अच्छे तरीके से दिखाया, दोनों की पावर्स को भी दिखाया और दोनों की टक्कर भी बहुत ही बराबर वाली थी। नंबर थ्री, ये चीज़ हमें आजकल बहुत सारी मूवीज़ के साथ देखने मिल रही है। मेरा मतलब है कि मूवीज़ में कैमियोज होना, कोई एक्टर या फिर डायरेक्टर का अचानक से दिख जाना। जैसे कि अगर हॉलीवुड में बात करें तो लास्ट डेडपूल थ्री में हमें ऐसा देखने मिला था, बॉलीवुड में बात करें तो स्त्री टू में देखने मिला था। और इसी तरह इस kalki movie में भी दो तीन बहुत ही अच्छे अच्छे कैमियोज देखने मिलते हैं, जिनके बारे में अगर आपको पहले से पता नहीं होगा, कोई स्पॉइलर नहीं मिला होगा, तो आपके लिए एकदम ही अनएक्सपेक्टेड होगा और आपको वो पसंद आएंगे। अब थोड़ा सा चलते हैं नेगेटिव की तरफ। तो इस मूवी की जो लेंथ है तीन घंटे की, जो मैं कहूँगा वैसे ज़्यादा फील तो नहीं होती है, लेकिन इसका जो फर्स्ट हाफ है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो लगता है। कुछ सीन थोड़े बहुत बोरिंग भी लगते हैं, पर मतलब कि सीधा कहूँ तो स्टार्टिंग में स्टोरी को बिल्ड करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लिया है, तो वो थोड़ा सा फील होता है। कॉमेडी की बात करें तो ऐसा लग रहा था कि कुछ सीन्स के अंदर ज़रूरत ही नहीं है। वैसे तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ये एक ऐसी मूवी थी जिसके अंदर वो कॉमेडी डालते ही नहीं तो भी चल जाता। ये एक वैसे एक तरह की कहूँ तो सीरियस टाइप की मूवी है, तो इसमें कॉमेडी नहीं डालते तो अच्छा रहता। तो जो कुछ थोड़ी बहुत डाली है तो ऐसा लग रहा था कि जहाँ पर ज़रूरत नहीं थी फिर भी डाली है, तो वो थोड़ा सा फील होता है। और साथ में जो ये बहुत टाइम से चले आ रहा है हमारे यहाँ, खास कहूँगा सिनेमा में, कि कोई कैरेक्टर की एंट्री होती है तो उसको फुल बिल्डअप देना, उसको इंट्रो देना कि ये था वो था, ये ये कर सकता है, जो कि वैसे बुरा मत लगाना साउथ के ऑडियंस पर, साउथ में ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा देखने मिलती है कि ये इसने ऐसा किया वैसे किया, आज तक नहीं हारा ये वो, और फिर ही जो लीड है कोई एक कैरेक्टर है या विरल, विलन है तो उसकी एंट्री देना सीधे सीधे दे दो या फिर अच्छे तरीके से दो, अच्छे म्यूजिक के साथ दो तो उतना क्रिंज नहीं लगता है। म्यूजिक के साथ तो अच्छा लगता है, एक बिल्ड फील होता है, कई बार तो गूज़बम्प्स भी आ जाते हैं, लेकिन कुछ डायलॉग्स वगैरह के साथ तो अब मुझे तो पसंद नहीं आता है। जैसा मैंने पहले कहा कि इसके एक्शन सीन्स अच्छे हैं, वीएफएक्स अच्छे हैं, पर जो स्लो मोशन के एक्शन सीन्स है उनको थोड़ा सा और बेटर किया जा सकता था, क्योंकि स्लो मोशन में कुछ ऐसी चीज़ें नोटिस हो जाती हैं जो होनी नहीं चाहिए थी, तो इस, इस चीज़ को थोड़ा सा और बेटर किया जा सकता था। एंड प्लस में मूवी के अंदर जो विलन्स है या फिर कोई हीरो भी है तो उनके पास जो बंदूक है ना वो चलाने के लिए होती है, ऐसे खड़े रहकर जो सामने जो कुछ भी कर रहा है आके हमारे ऐसे गला पकड़ ले रहा है तो भाई बंदूक चलाओ भाई उसको मारो। पर ये मूवीज़ है पहले से चला आ रहा है, पर थोड़ा सा जब हम थिंकिंग करते हैं इसको रियलिटी में लेकर जाते हैं तो ऐसा लगता है कि अगर तेरे पास बंदूक है तो भाई उसको मारना, तो थोड़ा सा ये भी नीचे लगा। अगर आप हॉलीवुड की बहुत सारी मूवीज़ देखते हो तो इस मूवी को देखते टाइम कुछ ऐसे सीन है जिन्हें देखकर आपको ऐसा लगेगा कि ऐसा कोई सीन कहीं तो देखा हुआ है, पर फिर भी मैं इसको कॉपी नहीं कहना चाहूँगा क्योंकि पूरी तरीके से कहीं से भी लिया नहीं गया है और वैसे थोड़ा बहुत तो कहीं पर भी सेम हो ही जाता है, तो इस वजह से मैं कॉपी नहीं कहना चाहूँगा। और दूसरा ये मैं कॉपी नहीं कहना चाहूँगा, इसका ये रीज़न है कि मुझे देखते समय मज़ा आ रहा था, तो बस काफ़ी है। मूवी का सेकंड हाफ जो कि मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, और इसी सेकंड हाफ की वजह से इसके फर्स्ट हाफ में या फिर बाकी की जो मूवी की छोटी-छोटी नेगेटिव चीज़ें हैं तो उन्हें आप आराम से इग्नोर कर सकते हो, क्योंकि अच्छी ऐसी चीज़ें हैं तो इस वजह से थोड़ी बहुत जो छोटी-छोटी नेगेटिव या बुरी चीज़ें तो उसे आप इग्नोर तो कर ही सकते हो। इस kalki movie को देखने से पहले अगर आपको महाभारत के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होगी तो वो आपके लिए थोड़ा सा अच्छा रहेगा, आप मूवी को थोड़े से अच्छे से समझ पाओगे। और हाँ, इस मूवी को आदि पुरुष से तो कहीं पर भी कंपेयर मत करना, ये उसके तो आसपास भी नहीं है, मतलब उससे डाउन नहीं है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, चाह रहा हूँ उससे तो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी है। दोनों मूवीज़ प्रभास की है, लेकिन फिर भी ये मूवी आदि पुरुष से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, बेटर है। kalki यूनिवर्स की तरफ से आगे जाके हमें बहुत सारी मूवीज़ देखने मिलेंगी, मतलब कि इस मूवी के रिलेटेड बहुत सारी मूवीज़ या कहो कि इसके और सारे पार्ट्स, मतलब कि kalki 2 3 इस तरीके से, तो आगे बहुत ही ज़्यादा धमाल होने वाला है। तो ये एक बहुत ही बड़ा आगे जाके फ्यूचर में एक बहुत ही बड़ा यूनिवर्स बनने वाला है। और इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन तो आपको मैंने जैसे बताया कि 1100 करोड़, तो ये बहुत ही बड़ा नंबर होता है। तो नेक्स्ट पर इसका ऐसा लग रहा है कि बहुत ही जल्द देखने मिलेगा। और इस kalki movie को ओवरऑल ध्यान में रखते हुए मैं 8 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देना पसंद करूंगा। और इस मूवी को आप अपनी फैमिली के साथ भी बिंदास देख सकते हो। और अगर आपने इस मूवी को देख लिया है तो आपको कैसी लगी, आपका क्या रिव्यू है, ये मुझे जरूर से कमेंट में बताना। तो यही था मेरा सीधा साधा एंड सिंपल इस kalki movie को लेकर रिव्यू। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे जरूर से लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और इस Exview यूट्यूब चैनल पर नए हो तो इसे जरूर से सब्सक्राइब करो, जिससे आपको ऐसी और भी वीडियोस टाइम पर मिलती रहे।